नसो में जमा गंदे, चिप के कोलिस्ट्रोल को बहुत आसानी से ये 5 फल निकाल देते हैं अगर आप इन्हें अपनी डाइट में इंकलूड करते हैं तो इससे आपकी धमनिया साफ होती है आपका हार्ट अटेक का खत्रा कम होता है, ब्रेन स्ट्रोक का खत्रा कम होता है उन्हें खाने का तरीका आपने बदलना है और इन 5 फलो को अपनी डाइट में जरूर इंकलूड करना है उमीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहत पसंद आएगी जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और शेर जरूर कीजिएगा सभी के साथ में ताकि ये जानकारी जादा से जादा लोगों तक पहुँच सके हेलो एवरीवन, वेलकम बैक, मैं आपकी होस्स अंदोस मधू एक सर्टिफाइड डाइटीशन और एक नैच्रोपैट आज हम बात करने वाले हैं ऐसे 5 फलो के बारे में जिने अक्सर आप अपनी डाइट में इंकलूड तो करते हैं लेकिन सही तरीके से नहीं और अगर मेरे बताय तरीके से इंकलूड करते हैं तो इससे आपके शरीर को इसके बेहत लाब मिलेंगे सबसे पहली और जरूरी बात ये कि अगर आप फल खाना पसंद करते हैं तो फल खाने का सही समय सुबह का है यानि के ब्रेक्वस्ट में अपने फलो को इंकलूड करें तब ही आपके शरीर को इसके पूरे पोशक तत्व मिलते हैं और ये बोडी को डिटॉक्स भी करते हैं और इनमें मुझूद घुलनसील जो फाइबर होता है वो हमारे डाइजेशन को भी बहुत मजबूत बनाता है इसनिए सुभ़े के समय में फल अपनी डाइटमी इंकलूड करने चाहिए देखा है बहुत सारे लोग इसे खाना खाने के बाद खाना पसंद करते हैं लेकिन ये हमारी गलती होती है क्योंकि फूर्ट्स अपने आप में समपून होते हैं उनमें सारे वाइंटमीन्स और मिनरल्स और सब कुछ होता है जो हमें हमारे portion हमारे खाने से मिलता है तो इसलिए ये संपूर आहार है इन्हीं सिंगल ने भी फल को किसी और खाने के साथ मिला कर ना ले और एक समय पर एक ही फल का सेवन अगर आप करते हैं तो आपको जादा benefits मिलते हैं इसके लावर जो दूसी जरूरी ध्यान देने वारी बात है आधवीद में कहा गया है और रातरी में खाया हुआ फल आपके लिए मिटे के समान होता है यानि कि इस सुभह में जितने फायदे मिलेंगे उसके कम फायदे दोपहर में और बिल्कुल ना के बराबर फायदे आपको रात में मिलते हैं और रात में फलो का सेवन करने से तो कफ की परकर्टी भी तेज होती है यानि कि कफ दोश बढ़ता है और बात दोश भी बढ़ता है तो इसलिए रात में फलो का इस्तमाल नहीं करना चाहिए चलिए हम जल्दी से आपको बता देते हैं ऐसे कौन-कौन से 5 फल है जिन्हें आपने सुबह अपने breakfast में add करना है नमबर बन पर आता है केला ये तो आपने सभी के मुझसे सुना होगा कि केला बहुत अच्छा फल है digestion के लिए बहुत अच्छा है लेकिन ऐसा बहुत कम लोग जानते हैं कि ये body के अंदर से bad cholesterol को भी कम करता है इसमें मोजूज जो potassium होता है ये धमनियों को साफ करने का काम करता है और इसके लाबा घुलनसील जो fiber है ये आतों को detox करने का काम करता है इसलिए नसों में जमा जितना चिपका हुआ मुरा का cholesterol है अगर सुबह खाली पेट आप छिलके के साथ एक केले को खाते हैं तो ये आपके शरीर में जमा जितनी गंदिगी है उसको बहुत तेजी से detox करता है दूसरा शरीर में energy बना करके रखता है पूरा दिन आप energetic feel करते हैं आपको आलस्य नहीं आता है तीसरा सुबह के समय में अगर आप योगा, exercise बगरा करते हैं उसके बाद कोई heavy meal देने की बजाए अगर आप केले को अपनी diet में include करते हैं तो ये आपके शरीर को energy भी देता है साथ में इसमें मुझूद पोशक तत्व जो होते हैं वो आपकी muscles को gain करने में भी आपको मदद करते हैं लेकिन इसे दूद के साथ include करके नहीं लेना चाहिए क्योंकि दूद के साथ आयरुवेद में से विरुदाहर कहा गया है दूसरे नंबर पर आता है आनानास इसमें भरपूर मात्रा में ऐसे मिल्रस और खनिच पाया जाते हैं और बहुत सारी vitamins होते हैं जो कि हमारे नसो की जितनी भी गंदिगी है उसको साफ करने में मदद करता है आपके हाई कोलेस्टरोल को कम करता है जिससे आपको काफी लाप मिलते हैं अनानास जो है एंटी ऑक्सिडन से भरपूर होता है एंटी इंफ्लमिटी तत भी इसमें पाया जाते है इसलिए blood clotting को भी रोगता है आपके शरीर में खून के दोरान को सही करता है आपके हाई blood pressure को भी कम करने में मदद करता है यह हाट को healthy बनाता है और नसो की सफाई करता है तो इसे भी अपने breakfast में जरूर निकलूड कीजिएगा हपते में दो तीन बार भी ले ले लेते हैं तो लाब मिलते हैं नमबर त शरीर मजबूत होता है आप नॉमल चोटी मुटी बिमारिया हैं उनसे बचे रह सकते हैं जैसे के इस्तारदी खासी जुखाम इम्यून सिस्टम को स्टॉंग बनाते हैं और सबसे अच्छे होते हैं कि लीवर को डिटॉक्स करते हैं जितनी भी खटी चीजे हैं वह आपके बहुत अच्छी होती हैं लीवर को मजबूती भी देती हैं डिटॉक्स करने में भी मदद करती हैं तो इसलिए निम्बू की चाय बना करके लेने से पानी बीने से आपको काफी लाब मिलते हैं अगर आप अपने शरीर को डिटॉक्स करना चाहते हैं चौथे निमबर पर आ हम्राइब से सुबबूरीं करने से आपके शरीर को बहुत लाब मिलते हैं कपीते में मोडा फावर기가 और बॉलेट पाए. और बहुत सरे यहionड Consultants पाया जाता है जो इसके पाया जाने वाले और आईङट में जब्लोल को कब और करते है और भी धेर सारा फाइबर इसमें पाया जाता है जो कि आपके शरीर को मजबूती देता है साथ में आपकी बॉड़ी में जमा जितने भी टॉक्सिंस हैं उन्हें निकालने में मदद करता है ये नसों की सपाई करता है इसके अलावा जो हाट की प्रॉब्लम्स हैं हाट में ब्लॉकेज है उसको बनने से रोकता है ये आपके ब्रेन स्ट्रोक के खतरे को भी कम करता है और इसमें पाया जाने वाला वाइटमिन A जो है वो आपकी आँखों की रोशनी बढ़ाने में भी मदद करता है तो उमीद करती हूँ इन में से कोई भी एक फाल आप अपनी डाइट में इंकलूड करके अपने जीवन को निरोगी बनाने में जरूर योगदान नेंगे उमीद करती हूँ मैं जो ये मुहीम लेकर के चल रही हूँ कि आपके घर के असपास जितनी चीज़े हैं या आपके किचन में अविलेबल जो चीज़े हैं उनके साथ आप एक निरोगी जीवन जीए इसमें सहयोग देने के लिए आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे जानकारी अच्छी लगी हो तो सभी के साथ जरूर शेयर कीजेगा चले फिर मिलूँगे किसी नई जानकारी के साथ तब तक अपना बेहत खयाल रखें और हांसे मुस्कताते रहें स्टे हैल्थी, स्टे हैपी बाबाई